हेलो दोस्तों, ITI classes के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, लास्ट क्लास में हम लोग बात कर रहे थे composition of forces के बारे में। composition of forces में आप क्या करते हैं, जितने भी फोर्सेस आपके किसी बॉडी पर एक्ट कर रहे होते हैं उन सब का आपको रिजल्टेंट फाइंड आउट करना होता है। वही आपका क्या कहलाता है, composition of forces कहलाता है। इसमें हमने आपको बताया था कि रिजल्टेंट फाइंड आउट करने के लिए आपके पास में 3 से 4 मेथड होते हैं, और जिसमें हमने सबसे जो पहला मेथड डिस्कस किया था वो क्या था आपका, पैरेललोग्राम लॉ ऑफ फोर्सेस, मतलब बलों का समांतर चतुर्भुज का नियम। उसमें हमने एक डेरिवेशन किया था और डेरिवेशन से आपका जो फाइनली रिजल्टेंट निकालने का फॉर्मूला आया था वो क्या था आपका, R is equals to P square plus Q square plus 2PQ cos theta और इस पूरे का अंडर रूट। ये आपके पास में क्या होता है, रिजल्टेंट फाइंड आउट करने के लिए फॉर्मूला होता है जब किसी पॉइंट पर दो फोर्सेस आपके कार्य कर रहे होते हैं। तो अब उस पर बेस्ड कुछ न्यूमेरिकल्स हैं आपके। मैंने यहाँ पर 3 क्वेश्चंस लिखे हुए हैं। ये जो तीनों क्वेश्चन है आपके पिछले कुछ वर्षों में पूछे जा चुके हैं और बलों का जो आपका समांतर चतुर्भुज का नियम है उस पर बेस्ड रिजल्टेंट फाइंड आउट करने के लिए आपके पास में इसी तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इन तीनों को एक एक करके डिस्कस करेंगे और डिस्कस करने से पहले मैं आपको बता दूं, यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिए ताकि इसी तरह की वीडियोस आपको मिलती रहे। तो आइए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका कि 200 न्यूटन व 150 न्यूटन के दो बल एक दूसरे से 45 डिग्री के कोण पर कार्य कर रहे हैं, तो उनका आपको रिजल्टेंट बताना है। और अल्फा का मतलब मैंने आपको बताया था कि रिजल्टेंट की जो डायरेक्शन होती है P forces से, मतलब जो आपका हॉरिजॉन्टल एक्सिस होता है उससे आपका रिजल्टेंट कितने डिग्री के एंगल पर है वो आपको फाइंड आउट करना है। ये जो क्वेश्चन आपका 2014 में पूछा गया था इलेक्ट्रीशियन और वायरमैन के एग्जाम में। तो आइए शुरू करते हैं। फॉर्मूला आप जानते ही हैं, R is equals to क्या होता है, अंडर रूट के अंदर P square plus Q square plus 2PQ cos theta. अब इसमें देखते हैं क्या क्या आपको गिवन है। फोर्सेस आपको दे रखे हैं 200 न्यूटन और 150 न्यूटन। तो P का जो मान है वो कितना है आपका 200 न्यूटन, Q का जो मान है आपका वो कितना है 150 न्यूटन, और जो थीटा है आपका वो कितना है 45 डिग्री। तो तीनों के मान आपको दे रखे हैं P, Q और थीटा। तो अब क्या करेंगे, आप सिर्फ फॉर्मूले में वैल्यूज पुट करेंगे और उसके बाद यहाँ से आप कैलकुलेशन करेंगे और अपना रिजल्टेंट फाइंड आउट करेंगे। तो देख लेते हैं। तो R is equals to under root के अंदर P का मान कितना है 200, तो ये हो जाएगा आपका 200 का स्क्वायर प्लस Q का मान कितना है 150, ये हो जाएगा 150 का स्क्वायर प्लस 2 इंटू ये क्या हो जाएगा आपका 200 गुणा 150 गुणा cos 45 degree. तो क्या किया हमने, सिर्फ वैल्यूज को पुट किया। उसके बाद में cos 45 का मान कितना होता है ये आपको पता होना चाहिए कि आपका जो cos 45 है वो बराबर होता है 1/√2 के। अब क्या होगा, 1/√2, √2 का यदि आपको मान पता होगा तो क्या करेंगे आप, इसका मान रख लेंगे यहाँ पर और एक को भाग कर देंगे। तो √2 का मान क्या हो जाएगा आपका 1.41। √2 का मान आपके क्वेश्चन में दिया भी जा सकता है और नहीं भी दिया गया होगा, तो ये आपको पता होना चाहिए कि √2 का मान कितना होता है 1.41। तो क्या करेंगे, इसका स्क्वायर करेंगे प्लस 150 का स्क्वायर करेंगे प्लस 2 गुणा 200 गुणा 150 गुणा 1/√2। अब यहाँ से क्या करेंगे, कैलकुलेशन आप खुद से करेंगे और जो भी आपका रिजल्टेंट आएगा वो क्या होगा, इसका जो फर्स्ट पार्ट है रिजल्टेंट वो आपका आंसर होगा। कैलकुलेशन करके आप कमेंट बॉक्स में मुझे बताएंगे कि इसका आंसर आपका क्या आया। इसके बाद में आपसे पूछा है कि अल्फा, अब मैंने आपको एक फॉर्मूला और बताया था कि tan alpha is equals to क्या होता है आपका Q sine theta upon P plus Q cos theta. तो यहां से मुझे निकालना क्या है, अल्फा का मान निकालना है। तो मैंने आपको बताया था कि जो अल्फा के साथ में ये आपका tan है, ये जब इधर जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, इनवर्स हो जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि आपका जो अल्फा आएगा वो क्या हो जाएगा, tan inverse Q sine theta upon P plus Q cos theta. तो क्या करेंगे, Q का मान आपको पता है, साइन थीटा, थीटा की जगह क्या रखेंगे, 45 डिग्री रखेंगे, और यहाँ P का भी मान पता है और Q cos theta, यहाँ पर क्या करेंगे, Q का मान रखेंगे और यहाँ पर थीटा की जगह 45 डिग्री। तो यहाँ से क्या होगा, साइन थीटा मतलब साइन 45, साइन 45 का मान भी वही होता है जो आपका cos 45 का होता है, 1/√2। तो क्या करेंगे, दोनों जगह आप क्या रखेंगे, साइन थीटा और cos theta की जगह 1/√2 रखेंगे, क्योंकि आपका जो थीटा है वो कितना है, 45 डिग्री। उसके बाद यहाँ से क्या करना है आपको, tan inverse का मान निकाल लेना है यहाँ से। तो ये आप क्वेश्चन खुद से करेंगे, मतलब जो इसकी कैलकुलेशन होगी वो आप खुद से करेंगे।
इसके बाद अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो सेकंड क्वेश्चन क्या है आपका कि दो वेक्टर आपको दिए गए हैं 2f and under root 2f, किस कोण पर लगने चाहिए ताकि उनका जो परिणामी है वो f under root 10 आए। तो इसमें हमें क्या करना है, ये क्वेश्चन जो है आपका 2016 में पूछा गया था। इसमें आपको इस बार क्या दिया गया है, इसमें आपको फोर्सेस गिवन है और उनका जो रिजल्टेंट है वो भी आपको गिवन है। यहाँ से सिर्फ आपको थीटा की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। फॉर्मूला आपका वही रहेगा same, r is equals to p square plus q square plus 2pq cos theta, और इस पूरे का क्या हो जाएगा अंडर रूट। क्या करेंगे, रिजल्टेंट आपको कितना दे रखा है f under root 10, तो f under root 10 क्या हो जाएगा, यदि यहां से मैं अंडर रूट हटा दूं तो क्या हो जाएगा, वापस are square हो जाएगा। फिर फॉर्मूला क्या होगा आपका, r square is equals to p square plus q square plus 2pq cos theta. तो क्या किया, ये अंडर रूट हट जाएगा तो यहाँ से क्या हो जाएगा, इसका स्क्वायर कर दिया। ये हमने इसलिए किया क्योंकि आपकी जो इधर रिजल्टेंट की वैल्यू है वो किस चीज़ में दी गई है आपको, अंडर रूट में। तो क्या करेंगे, जब आप इसकी मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब जब आप f under root 10 का स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका, ये अंडर रूट यहाँ से खत्म हो जाएगा। तो क्या किया, पहले हम मान रखते हैं यहाँ पर f under root 10 का होल स्क्वायर बराबर p की वैल्यू क्या है 2f, तो ये हो जाएगा आपका 2f का स्क्वायर प्लस q की वैल्यू क्या है अंडर रूट 2f, तो ये हो जाएगा आपका अंडर रूट 2f का square plus 2 into PQ, P का मान कितना है 2f into under root 2f और इंटू कॉस थीटा। ये आपका वैल्यूज को मैंने यहाँ पर पुट कर दिया। इसके बाद में क्या करते हैं, हम स्क्वायर करेंगे इनका। कैसे, f under root 10 की f under root 10 से मल्टीप्लाई, इसका मतलब यह हुआ कि f under root 10 into f under root 10 बराबर, इसका करेंगे पहले दो का करेंगे, दो दूनी चार, f का करेंगे ये हो जाएगा आपका f square plus, इसी तरह यहां पर करेंगे अंडर रूट 2 की अंडर रूट 2 से, इसका मतलब मैं इसको वैसे ही लिख देता हूं खोलकर, under root 2f into under root 2f plus, यहां क्या करेंगे दो की दो से करेंगे, जो आएगा उसके अंडर रूट 2 से करेंगे, तो दो दूनी चार, तो 4 अंडर रूट 2, f की f से करेंगे एफ स्क्वायर और ये हो जाएगा आपका कॉस थीटा।
अब यहाँ क्या करेंगे, F की F से करो पहले, F की F से करी तो यह हो जाएगा आपका F square. अब अंडर रूट 10 की अंडर रूट 10 से गुणा करेंगे, तो जब आपकी दो वैल्यूज अलग अलग अंडर रूट में दी गई हों और दोनों एक जैसी हों तो वहां से क्या करते हैं, एक वैल्यू को बाहर ले लेते हैं। तो क्या हो जाएगा, अंडर रूट 10 की जब आप अंडर रूट 10 से गुणा करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका 10 आ जाएगा। तो मैंने क्या किया, 10 एफ स्क्वायर कर दिया इसको बराबर। अब यहाँ क्या करेंगे, ये आपका 4 एफ स्क्वायर प्लस, इसी तरह यहाँ पर, यहाँ भी अंडर रूट 2 है, यहाँ भी अंडर रूट 2 है, तो इसमें से क्या हो जाएगा, 2 बाहर आ जाएगा, तो ये जाएगा आपका 2 एफ, एफ की एफ से करेंगे एफ स्क्वायर प्लस, यहाँ भी क्या होगा, ये ऐसे ही रहेगा F under root 2 F square cos theta. अब यहाँ से आप क्या देखेंगे, यहाँ भी आपका एफ स्क्वायर है और यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ भी, तो क्या करेंगे, यदि मैं इस पूरे में से एफ स्क्वायर को बाहर ले लेता हूँ, यदि मैं इस पूरे में से एफ स्क्वायर को बाहर ले लूंगा और एक एफ स्क्वायर आपका यहाँ होगा तो क्या हो जाएगा, पूरा कैंसिल हो जाएगा। तो हम यहाँ क्या करते हैं, इसको यहीं काट देते हैं सीधा एफ स्क्वायर से, तो ये सब आपका यहाँ से खत्म हो जाएगा। इसके बाद क्या करते हैं, इसके बाद ये देखते हैं यहाँ पर आपका 10 है, तो 4 और 2 को जोड़ेंगे कितना आ जाएगा, 6 आ जाएगा, 6 में हाँ 6 आ जाएगा। अब यहाँ क्या है आपका 4 अंडर रूट 2 कॉस थीटा, और चाहिए हमें क्या, थीटा की वैल्यू। तो ये अभी हमारी जो टर्म होगी ये ऐसे के ऐसे ही रहेगी, और बाकी हम क्या करेंगे, जो इधर आपका 6 आया इसको हम इधर ले जाएंगे। अब ये इधर जो है आपकी वैल्यू प्लस में है, जब बराबर से इधर जाएगी तो माइनस हो जाएगी, मतलब 10 में से इसको माइनस करके लिखेंगे तो क्या आ जाएगा, जब 10 में से आप 6 को घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, 4 बराबर, इधर क्या बचा आपका 4 अंडर रूट 2 कॉस थीटा। अब यहाँ क्या करेंगे, चूंकि आपको चाहिए कॉस थीटा की वैल्यू, तो क्या करेंगे, या तो आप इसको डायरेक्ट ऐसे काट दो, यदि आपको नहीं पता कि किस तरह से कटेगा तो क्या करेंगे, चूंकि आपको कॉस थीटा की वैल्यू निकालनी है तो कॉस थीटा बराबर क्या हो जाएगा आपका, कॉस थीटा बराबर ये जो है कॉस थीटा के साथ वाला ये इसके नीचे चला जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका 4 बटे 4 अंडर रूट 2, तो 4 से आपका 4 कैंसिल हो जाएगा, बचा क्या आपके पास में, कॉस थीटा बराबर 1 बटे अंडर रूट 2। अब कॉस में 1 बटे अंडर रूट 2 किसका मान होता है, वो होता है आपका 45 डिग्री। तो क्या है, ये आपका क्या होगा, इसका आंसर होगा 45 डिग्री। तो एक बार फिर से समझते हैं, फॉर्मूला क्या था आपके पास में, r is equals to under root p square plus q square plus 2pq cos theta. हमने क्या किया यहाँ पर, चूंकि जो आपका रिजल्टेंट है वो आपको किस में दिया गया है, अंडर रूट में दिया गया है, तो क्या करेंगे यहाँ से इसका अंडर रूट हटा देंगे, वापस से इसको क्या कर देंगे are square. तो ये हो जाएगा आपका formula r square is equals to p square plus q square plus 2pq cos theta. तो यहाँ क्या करेंगे, सबसे पहले हम इसकी वैल्यूज पुट कर देंगे। पुट करने के बाद अब आपके पास में रिजल्टेंट जो है वो क्या है, f under root 10। इसका मतलब जब आप इसका स्क्वायर करेंगे इसकी दो बार गुणा, तो मैंने क्या किया f under root 10 into f under root 10 किया। इसी तरह इसका करेंगे, इसका क्या हो जाएगा, पहले 2 का स्क्वायर करेंगे फिर उसकी गुणा कर देंगे f की स्क्वायर से, तो 2 का स्क्वायर कितना 4, f का करेंगे तो f square plus, इसी तरह यहाँ मैंने क्या किया इसको अभी इसी तरह लिख लिया, तो अंडर रूट 2f गुणा अंडर रूट 2f plus, यहाँ क्या करेंगे 2 की पहले 2 से करेंगे 4 आ जाएगा, f आपका एक यहाँ पर है एक यहाँ पर है, तो क्या हो जाएगा f square हो जाएगा और अंडर रूट 2 ये आपका ऐसे रहेगा और बाकी cos theta भी आपका इसी तरह रहेगा। इसके बाद में हम क्या करते हैं, जब आप f under root 10 की f under root 10 से गुणा करेंगे, या फिर आप इसको ऐसे समझ लो, यदि आपको दो अंडर रूट की मल्टीप्लाई करनी हो और दोनों के अंदर जो है वो वैल्यू आपकी सेम हो, तो क्या करते हैं वहां से हम एक वैल्यू को बाहर ले लेते हैं। तो मैंने क्या किया, 10 को मैंने यहाँ से बाहर ले लिया, f की f से मल्टीप्लाई कर दी, तो ये क्या हो जाएगा आपका f square हो जाएगा। तो ये आपका क्या आया 10 f square. इसी तरह ये आपका ऐसे रहेगा अभी, जब इसी तरह यहाँ पर है अंडर रूट 2 है अंडर रूट 2 है, तो यहाँ से क्या किया हमने 2 को बाहर ले लिया, तो 2 आपका बाहर आ गया, बाकी f की f से हो जाएगी तो 2f square हो जाएगा plus 4 under root 2 f square cos theta, ये आपका एज it is रहेगा। अब आप यहाँ पर क्या देखेंगे कि दोनों तरफ जो है आपका f square common है, तो यहाँ से आपने क्या किया डायरेक्ट इसको काट दिया। आप देखते हैं यहाँ पर f square यहाँ भी है, f square यहाँ भी है और f square यहाँ भी है। तो यदि आप इसमें से f square को बाहर ले लेंगे और एक f square आपका यहाँ हो जाएगा, तो ये आपका क्या हो जाएगा पूरे में से कैंसिल आउट हो जाएगा। तो आपके पास में क्या बचेगा, इधर इसको जोड़ देते हैं डायरेक्ट, 4 प्लस 2 6 आया, प्लस ये आपकी एज it is रहेगी। क्या किया, 6 जो आपका इधर है ये प्लस में है, इधर आ जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो 10 में से माइनस हो जाएगा, तो क्या बचा आपके पास में 4 बचा, बराबर क्या था 4 अंडर रूट 2 कॉस थीटा। अब यदि आपको यहाँ से कॉस थीटा की वैल्यू निकालनी हो तो क्या हो जाएगा, जो इसके साथ वाली टर्म होगी ये 4 के नीचे आ जाएगी, तो कॉस थीटा बराबर 4 बटे 4 अंडर रूट 2। अब 4 यहाँ भी है और 4 यहाँ भी है, तो यहाँ से क्या हो जाएंगे ऊपर नीचे हैं कैंसिल आउट हो जाएंगे, बचेगा क्या कॉस थीटा बराबर 1 बटे अंडर रूट 2। तो यहाँ से 1 बटे अंडर रूट 2 किसका मान होता है कॉस में, ये आपका होता है 45 डिग्री पर। तो आपका जो थीटा आएगा वो क्या आएगा यहाँ से 45 डिग्री, यही आपका सही आंसर होगा और यही इसमें आपको फाइंड आउट करना था।
इसके बाद में थर्ड क्वेश्चन है आपका, ये आपका 2016 में पूछा गया था। क्या पूछा है यहाँ से कि दो परस्पर लंबरूप दिशाओं में एक बिंदु मास पर बल F1 और F2 लग रहे हैं, तो बिंदु मास पर परिणामी बल क्या होगा। अब यहां से आपको क्या निकालना है, रिजल्टेंट निकालना है, और यहां पर आपको क्या दे रखे हैं फोर्सेस F1 और F2, मतलब P और Q के जो मान है वो क्या है इस बार F1 और F2 हैं। और यहां पर आपको एंगल नहीं दिया गया, बट आपको यहां पर यह बताया गया कि ये क्या है, दोनों फोर्सेस आपके लंबरूप दिशाओं में कार्य कर रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि यदि ये आपका F1 है तो आपका F2 कैसे होगा, F2 आपका इधर होगा, और आप जानते हैं कि रिजल्टेंट जो होता है वो कहाँ होता है, इन दोनों के बीच में। तो क्या करेंगे, एंगल सीधे सीधे ना देकर आपको किस तरह से दिया है, बता दिया कि दो परस्पर लंबरूप दिशाओं में, लंबरूप दिशाओं में मतलब एक दूसरे के दोनों फोर्सेस क्या है, परपेंडिकुलर है, मतलब उन दोनों के बीच में जो एंगल है वो कितना है, 90 डिग्री। इसी तरह के क्वेश्चन यहां से आपसे घुमा फिराकर पूछ लेता है कि इनका रिजल्टेंट आप फाइंड आउट कीजिए, बट जो आपसे क्वेश्चन की लैंग्वेज दी गई है वो इस तरह से दी गई है कि आप यहाँ पर कंफ्यूज हो सकते हैं। तो क्या करते हैं, सेम फॉर्मूला है आपके पास में, R is equals to under root P square plus Q square plus 2PQ cos theta, और इस पूरे का अंडर रूट। फॉर्मूला आपका यही रहेगा। यदि किसी बिंदु पर आपके दो फोर्सेस एक्ट कर रहे हो और उनका आपको यहाँ से रिजल्टेंट फाइंड आउट करना हो तो फॉर्मूला क्या है, R is equals to under root P square plus Q square plus 2PQ cos theta. अब वैल्यू रखते हैं यहाँ पर, R आपको निकालना है परिणामी बल, P और Q के मान क्या है आपके F1 F2, तो यह आपका क्या हो जाएगा, सीधे सीधे लिखते हैं F1 square plus F2 square plus 2 into F1 F2 cos theta की जगह कितना है इस बार, थीटा is equals to है आपका 90 डिग्री, तो ये आपका हो जाएगा cos 90 degree. तो क्या करेंगे, अब आपको पता होना चाहिए कि आपका जो cos 90 degree होता है वो कितना होता है। cos में जो 90 डिग्री की वैल्यू होती है वो किसके बराबर होती है आपकी, जीरो के बराबर। तो जब आप यहाँ पर जीरो रख देंगे तो 2 F1 F2 की जब आप जीरो से गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, पूरा का पूरा ये आपका जीरो हो जाएगा। तो आपके पास में बचेगा क्या, R is equals to under root में F1 square plus F2 square का अंडर रूट। इसी तरह के ऑप्शन आपको वहां पर दिए गए थे और यही इसमें आपको फाइंड आउट करना था। तो इसी तरह के क्वेश्चंस आपसे इस टॉपिक पर पूछे जा सकते हैं। एक दो क्वेश्चन और डिस्कस करते हैं, उसके बाद हम क्या करेंगे, अपना नेक्स्ट जो मेथड है law of triangle of forces के ऊपर डिस्कशन करेंगे। तो अब हम बात करते हैं जो आपका बलों का समांतर चतुर्भुज का नियम है जो अभी हमने पढ़ा, उस पर बेस्ड आपके क्वेश्चन किस तरह से पूछे जा सकते हैं। तो क्वेश्चन है आपका, यदि 80 न्यूटन व 70 न्यूटन के दो बल किसी बिंदु पर कार्य कर रहे हो तो उनका परिणामी बल ज्ञात कीजिए, और थीटा इसमें आपको दिया गया है 150 डिग्री। तो रिजल्टेंट फोर्स का भी हमने आपको फॉर्मूला बताया क्या होता है। रिजल्टेंट फोर्स का जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपका Q square plus P square plus 2PQ cos theta और इस पूरे का अंडर रूट। ये आप आगे पीछे भी लिख सकते हैं, इससे आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब देखते हैं इसमें आपका जो Q की वैल्यू है वो कितनी है, 80 न्यूटन। जो आपकी P की वैल्यू है वो आपकी 70 न्यूटन। आप या तो P को 80 न्यूटन मान लो या फिर आप Q को 70 न्यूटन मान लो, इससे आपको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, वो आपके ऊपर डिपेंड करेगा आप किसे P मानते हैं और किसे Q मानते हैं। तो निकालना क्या है, हमें रिजल्टेंट फोर्स निकालना है। Q का मान रखते हैं, Q है आपका 80 के बराबर, तो ये हो जाएगा 80 का स्क्वायर, ये हो जाएगा आपका 70 का स्क्वायर प्लस 2 इंटू 80 गुणा 70 गुणा ये हो जाएगा आपका कोस 150 डिग्री, क्योंकि आपको ये दिया गया है थीटा, थीटा बराबर 150 डिग्री, और इसका पूरे का जो होगा वो अंडर रूट होगा। तो अब ये जो होगा आपका, यदि आप 80 का स्क्वायर करते हैं तो ये आता है आपका 6400 प्लस, जब आप 70 का स्क्वायर करेंगे तो ये आपका आएगा 4900 प्लस। अब क्या करते हैं यहाँ 2 गुणा 80 गुणा 70 गुणा कोस 150 की वैल्यू आपको नहीं पता होगी क्योंकि आपने पढ़ा होगा टेबल में 90 डिग्री तक ही माने आपको पता होते हैं। तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ कोस 90 प्लस 60 डिग्री। क्या लिख सकते हैं इसको, कोस 90 प्लस 60 डिग्री। यदि आप 90 और 60 को जोड़ेंगे तो क्या आएगा, 150 ही आएगा, और कोस आपका बाहर पहले से ही है। तो कोस 90 प्लस थीटा, यदि आप कोस में कोई भी एंगल जोड़ते हैं या फिर घटाते हैं तो आपका क्या आता है यहाँ से, ये साइन थीटा आ जाएगा। मतलब जो भी आप एंगल जोड़ेंगे या घटाएंगे वो साइन के साथ आ जाएगा और चिन्ह जो आएगा उसका वो क्या आ जाएगा, माइनस के साथ में। तो इस पूरे का क्या हो जाएगा आपका अंडर रूट। अब क्या करते हैं, अभी मैंने इसको ऐसे ही लिखा 2 into 80 into 70 into, ये आपका माइनस है तो ये माइनस आपका बाहर आ जाएगा। साइन 60 की वैल्यू क्या होती है, अंडर रूट 3/2, तो क्या हो जाएगा ये आपका अंडर रूट 3/2। अंडर रूट 3 का मान क्या होता है 1.732 और अपॉन 2। इसको आप इस तरह से लिख सकते हैं। अब इसकी कैलकुलेशन आप लोग करेंगे और जो भी आएगा यहाँ से वो आपका क्या होगा, रिजल्टेंट फोर्स होगा। आप क्या करेंगे, 6400 और 4900 दोनों को आप इनको ऐड करेंगे और माइनस कर देंगे क्या, 2 इंटू 80 इंटू 70। इन तीनों की पहले आप गुणा करेंगे या फिर आप कर सकते हैं यहाँ से 2 से आपका 2 कैंसिल हो जाएगा। 80 और 70 की आप मल्टीप्लाई करेंगे और उसकी मल्टीप्लाई करेंगे किससे, 1.732 से। तो जो भी आएगा वो इन दोनों के सबमिशन में से माइनस हो जाएगा और इसका फिर बाद में क्या करेंगे, अंडर रूट निकाल लेंगे और जो भी आएगा वो आप मुझे इसका आंसर बताएंगे कि रिजल्टेंट फोर्स आपका कितने न्यूटन आएगा। तो इसी तरह के क्वेश्चन यहाँ से आपके पूछे जा सकते हैं। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन है आपका, दो बलों का परिमाण ज्ञात कीजिए यदि दोनों बल 90 डिग्री पर कार्यरत हों और परिणामी जो आपको दिया गया है वो कितना है, अंडर रूट 10 न्यूटन। तो जब वो 90 डिग्री पर हैं तो आपको रिजल्टेंट फोर्स क्या है, अंडर रूट 10 के बराबर है। और यदि वो 60 डिग्री पर कार्यरत हों तो उनका जो परिणामी है वो कितना है, अंडर रूट 13 के बराबर है। तो इसमें हमें निकालना क्या है, इसमें हमें फोर्स निकालना है इस बार P और Q, resultant इसमें आपको दिए गए हैं। तो किस तरह से करेंगे इसे, इक्वेशन क्या आपके पास में, आर स्क्वायर बराबर P square plus Q square plus 2 PQ cos theta. ये आपके पास में रिजल्टेंट फोर्स को फाइंड आउट करने की इक्वेशन है जो अभी हमने डेरिवेशन किया था। तो इसमें देखते हैं अभी क्या क्या गिवन है। आर का मान आपको दे रखा है, फर्स्ट कंडीशन के लिए सॉल्व करते हैं जब आपका थीटा 90 डिग्री हो और रिजल्टेंट आपका कितना हो, अंडर रूट 10 हो। तो ये हो जाएगा अंडर रूट 10 का स्क्वायर बराबर P square plus Q square plus 2 PQ cos theta. तो ये हो जाएगा आपका कोस 90 डिग्री। तो जब आप अंडर रूट 10 की दो बार गुणा करेंगे तो ये क्या हो जाएगा आपका अंडर रूट 10 गुणा अंडर रूट 10। तो यहाँ से आपको क्या मिलता है, ये मिलता है आपको 10 के बराबर। या फिर आप कह सकते हैं स्क्वायर से आप अंडर रूट भी यहाँ पर काट सकते हैं। तो कुल मिला के जो आपको यहाँ से मिलेगा वो क्या होगा, 10। तो 10 बराबर ही हो गया आपके P square plus Q square. Cos 90 जो होता है आपका वो 0 के बराबर होता है। तो जब 2PQ की आप 0 से गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये पूरा का पूरा 0 हो जाएगा। तो यहाँ से आपको क्या मिलेगा, P square plus Q square बराबर 10। ये आपकी क्या होगी, फर्स्ट इक्वेशन होगी। तो सेकंड कंडीशन में क्या है आपका, रिजल्टेंट फोर्स तो आपका अंडर रूट 13 है, बट जो आपको एंगल दिया गया है वो कितना है, 60 डिग्री। तो इसी इक्वेशन में क्या करेंगे, मान रखेंगे, डायरेक्ट वैल्यू रखते हैं। तो अंडर रूट 13 का होल स्क्वायर बराबर P square plus Q square plus 2PQ cos 60 degree. अब यहाँ क्या करेंगे, इसी तरह स्क्वायर से आप ये अंडर रूट काट देंगे तो ये हो जाएगा आपका 13 बराबर P square plus Q square plus cos 60 की मान क्या होता है आपका 1/2। जब आप 1/2 की गुणा करेंगे 2PQ से तो 2 से आपका 2 कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या आपके पास में PQ। तो ये आपका हो जाएगा PQ के बराबर। तो इक्वेशन फर्स्ट से यदि आप देखते हैं कि P square plus Q square किसके बराबर है, 10 के बराबर है, तो इसकी जगह मैं क्या लिखूंगा, 10 लिखूंगा। तो ये हो जाएगा आपका 13 बराबर 10 प्लस PQ। जब आप इसको इधर लेके जाएंगे तो क्या हो जाएगा, 13 में से माइनस हो जाएगा, चूंकि अभी इधर प्लस में है तो इधर जाएगा माइनस हो जाएगा। तो PQ की जो वैल्यू आएगी तो PQ बराबर हो जाएगा आपके 3 के बराबर। अब हम क्या करते हैं, जो आपकी फर्स्ट इक्वेशन थी वो क्या थी, P square plus Q square. तो ये हो जाएगा आपका P plus Q का जो होल स्क्वायर होता है, यदि आप देखें P plus Q का जो होल स्क्वायर होता है वो किसके बराबर होता है, P square plus Q square plus 2PQ के। P plus Q का होल स्क्वायर, इसको अभी हम ऐसे रखेंगे बराबर P square plus Q square की जो वैल्यू है किसके बराबर है, 10 के बराबर है। तो इस पूरे की जगह मैं क्या लिखूंगा, 10 लिख दूंगा, प्लस 2 इंटू PQ की वैल्यू अभी आपने निकाली किसके बराबर है, वो है आपकी 3 के बराबर। तो ये क्या हो जाएगा आपका 10 प्लस 6, तो ये आपका हो जाएगा 16 के बराबर। कहने का मतलब ये हुआ कि P plus Q बराबर किसके हो जाएगा, जब इधर ये स्क्वायर लगा था तो बराबर वाली क्या है, ये अंडर रूट के अंदर आ जाएगी वैल्यू।
और आप जानते हैं कि 16 का वर्गमूल जो होता है वो कितना होता है, 4। तो ये हो जाएगा आपका P plus Q बराबर 4। इसको मैंने मान लिया समीकरण नंबर 2। इसी तरह P minus Q का जो होल स्क्वायर होता है वह किसके बराबर होता है, P square plus Q square minus 2PQ। यहाँ पर भी हम इसी तरह करेंगे, इसकी वैल्यू हमें पता है वो किसके बराबर हो जाएगी, 10 के बराबर हो जाएगी, माइनस 2 गुणा 3, मतलब 10 में से जब आप 6 को घटाएंगे तो क्या मिल जाएगा आपको, 4 मिल जाएगा। और ये आपकी वैल्यू है किसकी, P minus Q के होल स्क्वायर की वैल्यू 4 आ गई। तो यहाँ से यदि मुझे P minus Q की वैल्यू निकालनी हो तो क्या हो जाएगी, ये जो वैल्यू है आपकी अंडर रूट के अंदर आ जाएगी और ये आपका स्क्वायर यहाँ से हट जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका अंडर रूट 4, ये बराबर हो जाएगा किसके, 2 के। तो ये जो आपकी इक्वेशन होगी आपकी इक्वेशन नंबर 3 हो जाएगी। अब आपके पास में दो इक्वेशन आ गई हैं, एक है आपकी P plus Q बराबर 4 के, एक है आपका P minus Q बराबर 2 के। अब हम यहाँ से क्या कर सकते हैं, P और Q के आसानी से मान निकाल सकते हैं। तो क्या करते हैं, समीकरण नंबर 2 और 3 को जोड़ने पर तो क्या करेंगे, P plus Q बराबर 4 और P minus Q बराबर 2। जब आप इन दोनों इक्वेशन को ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये आपका प्लस में है, ये आपका माइनस में है, दोनों कैंसिल हो जाएंगे। P और P आपके दोनों जुड़ जाएंगे तो 2P बराबर किसके हो जाएगा, 4 और 2 भी जुड़ जाएंगे आपका 6, तो P बराबर आपका आएगा यहाँ से 3 न्यूटन। अब इस P का मान हम इस वाली इक्वेशन में रखते हैं तो यहाँ से आपको क्या मिलेगा, ये हो जाएगा आपका 3 प्लस Q बराबर 4, तो Q बराबर क्या हो जाएगा, 1 न्यूटन। यही इसमें आपको निकालना था, P और Q के दोनों के मान यहाँ से आपको आसानी से मिल जाएंगे। तो एक बार फिर से समझते हैं, क्वेश्चन जो था इस बार आपका, उसमें आपको रिजल्टेंट फोर्स दिए गए थे और आपको थीटा दिए गए थे। थीटा की जो वैल्यू थी आपकी, दो कंडीशन थी। एक बार जब आपका थीटा 90 डिग्री था तो आपका रिजल्टेंट फोर्स था अंडर रूट 10 न्यूटन, और जब आपका थीटा 60 डिग्री था तो आपका रिजल्टेंट फोर्स था अंडर रूट 13 न्यूटन। तो करना क्या था इसमें, आपको P और Q के मान निकालने थे, मतलब जो आपके फोर्स एक्ट कर रहे थे। तो इक्वेशन आप जानते हैं कि r square बराबर p square plus q square plus 2pq cos theta के बराबर होता है। तो अभी हमें इसमें पता कितना है, हमें इसमें आपको थीटा की वैल्यू दी गई है और रिजल्टेंट फोर्स की वैल्यू दी गई है। जब हम फर्स्ट कंडीशन की बात करते हैं तो थीटा आपका 90 डिग्री होगा, जो रिजल्टेंट होगा वो अंडर रूट 10 के बराबर होगा। तो क्या करते हैं, अंडर रूट 10 का होल स्क्वायर बराबर, ये आपका ऐसे ही रहेगा, कोस थीटा की जगह कोस 90 रख देंगे। कोस 90 की जो वैल्यू होती है वो आपकी 0 के बराबर होती है। जब आप 2pq की 0 से गुणा करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, 0। तो यहाँ से कहने का मतलब ये हुआ कि आपका 10 बराबर किसके हो जाएगा, P square plus Q square के। तो ये आपकी इक्वेशन नंबर फर्स्ट आ जाएगी। इसके बाद में जो आपकी सेकंड कंडीशन थी उसमें आपका रिजल्टेंट फोर्स कितना था, √13 न्यूटन, और जो आपका थीटा था वो 60 डिग्री था। तो क्या किया, इसी तरह हमने यहाँ पर भी मान रखे और कोस 60 डिग्री रखा। अब कोस 60 का मान आपको पता होगा 1/2 के बराबर होता है, तो 1/2 तो मैंने कोस 60 की जगह लिखा और 2PQ आपका पहले से ही है, तो 2 से आपका 2 कट जाएगा, बचेगा क्या, PQ। तो ये आ गया आपका यहाँ से 13 बराबर P square plus Q square plus 2PQ। Equation first से यदि हम देखें P square plus Q square किसके बराबर है, 10 के बराबर है, तो क्या हो जाएगा, इसकी जगह हमने 10 रखा प्लस PQ आपका एज it is रहेगा। तो यहाँ से आपका जो PQ का मान होगा वो क्या जाएगा, 3। इतना करने के बाद अब हम जानते हैं कि P plus Q का जो होल स्क्वायर होता है वो क्या होता है, P square plus Q square plus 2PQ के। अब इसकी वैल्यू हमें पहले से ही पता है जो हमने इक्वेशन फर्स्ट से निकाल रखी है, 10 के बराबर है ये, तो 10 प्लस PQ की वैल्यू अभी हमने यहाँ से निकाली, PQ बराबर आपका आया 3, तो 2 गुणा 3 हो जाएगा, इसका मतलब 6। तो 10 प्लस 6 करेंगे किसके बराबर हो जाएगा, 16 के बराबर। तो यहाँ से जब ये स्क्वायर हटाएंगे तो आपकी जो 16 होगा ये आपका अंडर रूट के अंदर आ जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि 16 का वर्गमूल आपको लिखना पड़ेगा, तो p plus q बराबर आपका हो गया 4। इसको हमने मान लिया समीकरण नंबर 2। इसी तरह ये तो मैंने किया था p plus q का होल स्क्वायर, अब हम यहाँ क्या करते हैं p minus q का होल स्क्वायर, वो क्या होता है p square plus Q square minus 2PQ। तो इसी तरह हमने यहाँ पर भी क्या लिखा, इसकी जगह हमने 10 लिख दिया, PQ की जगह हमने 3 लिख दिया, तो 10 माइनस 6 हो जाएगा। तो 10 में से जब 6 जाएंगे आपका बचेगा क्या, 4। यहाँ से जब स्क्वायर हटाएंगे तो ये अंडर रूट के अंदर आ जाएगा, जो मैंने यहाँ पर लिख दिया p minus q बराबर अंडर रूट 4। तो अंडर रूट 4 का जो मान होता है वो किसका होता है, 2 के बराबर होता है। तो यहाँ से आपकी जो तीसरी समीकरण आएगी वो क्या आई, p minus q बराबर 3। अब हमने क्या किया, इक्वेशन 2 प्लस 3 कर दिया, मतलब p plus q बराबर 4 और p minus q बराबर 2। जब आप इन दोनों इक्वेशन को ऐड करेंगे तो ये आपका प्लस का है, ये आपका माइनस का है, और यहाँ पर भी आपका एक q है और यहाँ पर भी आपका एक q है, तो दोनों के दोनों कैंसिल हो जाएंगे, बाकी जो टर्म्स होंगी वो आपकी ऐड हो जाएंगी। तो ये हो जाएगा p plus p 2p, 4 और 2 6। तो p का जब यहाँ से आप मान निकालेंगे तो वो क्या हो जाएगा आपका 3 न्यूटन, मतलब 6/2 हो जाएगा। ये वाली जो संख्या होगी ये इसके नीचे आ जाएगी। तो मैंने क्या किया, डायरेक्ट लिख दिया, यहाँ से आपका 3 न्यूटन आ गया। और p का मान इस वाली इक्वेशन में रखो या आप इस वाली इक्वेशन में रखो, वो आपके ऊपर डिपेंड है। तो मैंने क्या किया, इस वाली इक्वेशन में रखा, p की जगह मैंने 3 रखा, तो 3 प्लस q बराबर 4। तो यहाँ से जब आप q का मान निकालते हैं वो आपका आ जाएगा 1 न्यूटन। तो इसी तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। यदि वो क्वेश्चन आपका बलों का समांतर चतुर्भुज का नियम होगा तो उसके रिजल्टेंट को निकालने के लिए आपके पास में एक फॉर्मूला क्या है, ये है are square बराबर P square plus Q square plus 2PQ cos theta. तो दोस्तों आज की वीडियो में हम इतना रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे एक नए टॉपिक की।